एकदम चटपटा और टेश्टी सा ये स्नाक्स आप जरूर घर में ट्राइ करना बहुत ही टेश्टी लगता है यहां पर मैंने जैक फ्रूट को लिया है उसको अच्छे से क्लीन कर लिया उसका स्कीन निकाल के छोटा छोटा पीस में कट कर लेना है उसको गरम पानी में नमक थोड़ा बॉयल कर लेना है 50% फिर यहां पर थोड़ा सा नमक थोड़ा हल्दी पार्डर रेड़ चिली पार्डर जिंजर गाली पेस्ट और कॉन फ्लावर थ्री स्पून लिया है मैंने और मेदा ही सब कच्छे से मिला लेना है फिर आम यह इसको ऑईल में फ्राइ कर लेना के बाद हमारा यह जो हे पकोडा बनाया था वो डाल दे रहा है तो यह हमारा जैक फ्रूट चीली बनके तेया और यह बहुत ही टेश्टी लगते है लीज लाइक और सस्क्राइब